Hello friends, welcome to gk kraze. Friends, आज है 16 December और आज आपका जो Railway का मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी का एग्जाम हुआ था, उस एग्जाम में पूछे गए जीके के सवाल हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अगर आप आरआरबी NTPC एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इससे दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि किस तरह के सवाल आपके Railway के एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। ओके दोस्तों, चलिए पहला सवाल देखते हैं। पहला सवाल पूछा गया था, भारतीय संविधान में कितने अनुसूची हैं? यानी दोस्तों हमारे भारतीय संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में कितने शेड्यूल हैं? दोस्तों इसका सही आंसर होगा टोटल 12 शेड्यूल है। ओके, नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, डायरेक्ट एक्शन डे ये जो ये कब मनाया गया था? ओके, मुस्लिम लीग के द्वारा कब मनाया गया था? याद रखिएगा दोस्तों 16 अगस्त को। ओके, ये सवाल आपका हिस्ट्री से पूछा गया है, 16 अगस्त को मनाया गया था डायरेक्ट एक्शन डे। ओके दोस्तों, नेक्स्ट सवाल पूछा गया था आपका साइंस से, ट्रिप्सिन, ये जो एंजाइम है ट्रिप्सिन, इसका कार्य क्या है? दोस्तों इसका कार्य है प्रोटीन को तोड़ना, यानी ये डाइजेशन ऑफ प्रोटीन में मदद करता है, प्रोटीन का पाचन क्रिया में मदद करता है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट सवाल पूछा गया था आपका करंट अफेयर से, इजराइल का प्रधानमंत्री कौन है? ओके, इजराइल देश के प्रधानमंत्री कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू, याद रखिए नाम को। दोस्तों आपको बता दूं, करंट अफेयर से 6 या 7 सवाल पूछे गए थे, इसलिए दोस्तों करंट अफेयर को ठीक से पढ़ करके जाइएगा अगर आप NTPC एग्जाम देने वाले हैं। और उसके लिए सबसे बेस्ट रहेगा आप gk kraze application download कर लीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं सब कुछ टॉपिक वाइज आपको मिल जाएगा, यानी जितने भी टॉपिक हैं करंट अफेयर के, जितने भी सवाल पूछे जा रहे हैं सिर्फ gk kraze application से ही पूछे जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे 100% कंप्लीट किया गया है आपका करंट अफेयर, स्टैटिक जीके और साइंस के बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स सब कुछ वहाँ पे टॉपिक वाइज कवर किया गया है। वहाँ पे आपको मॉक टेस्ट भी मिलेगा, वन लाइनर भी मिलेगा, पिक्चर के साथ पढ़ने के लिए भी मिलेगा। यहाँ पे आप सारे पिक्चर देख सकते हैं। अभी तुरंत डाउनलोड कर लीजिए, नीचे इस वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है gk kraze application का, उसको जरूर डाउनलोड कर लीजिए। वो खास करके आपके NTPC एग्जाम के लिए ही प्रिपेयर किया गया है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देखते हैं। दोस्तों अगला सवाल पूछा गया था, छोटे कण ये किस प्रकार की मिट्टी में होता है? ओके दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा ब्लैक सॉइल, यानी काली मिट्टी में होता है छोटे कण। ओके, इसलिए इसको पोरस सॉइल भी कहते हैं, कॉटन सॉइल भी कहते हैं। ओके, नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, एल्यूमिनियम, उसके बाद कॉपर, आयरन, कार्बन, इनमें से कौन विद्युत का सबसे खराब चालक होता है, यानी बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इनमें से कौन है सबसे खराब चालक? सही आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों कार्बन। ओके, चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है, कौन सा मुगल शासक अपने पत्नी को कारावास में रखा था? दोस्तों सही आंसर इसका होगा औरंगजेब। ओके, औरंगजेब जो कि मुगल शासक थे, वो अपने पत्नी को कारावास में रखे थे। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, भारतीय संविधान के जनक कौन हैं? दोस्तों इसका सही आंसर होगा, काफी आसान सवाल है, बी आर अंबेडकर। ओके, चलिए मुझे कमेंट बॉक्स में क्या आप बता सकते हैं संविधान दिवस कब मनाया जाता है? चलिए बताइए, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, फ्रंटियर गांधी किसका निकनेम है? ओके, सही आंसर इसका होगा दोस्तों खान अब्दुल गफ्फर खान, इनका निकनेम है फ्रंटियर गांधी। ओके, नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, भारत में लगातार दो बार उपराष्ट्रपति कौन रहे थे? ओके दोस्तों, लगातार दो बार उपराष्ट्रपति कौन रहे थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, किसी एक ऑब्जेक्ट का भार 60 केजी है हमारे पृथ्वी में, यानी अर्थ में 60 केजी है उसका भार, तो उसका भार चंद्रमा में क्या होगा? तो दोस्तों आपको क्या करना है, वन बाय सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना है, तो क्या हो जाएगा, one by six into sixty equal to ten K G हो जाएगा। ओके, तो नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सवाल पूछा गया था आपका करंट अफेयर से 2020 में, ओके 2020 में जो आईपीएल क्रिकेट का कौन सा संस्करण खेला गया? ओके, कौन सा संस्करण खेला गया दोस्तों? इसका सही आंसर होगा थर्टीन। ओके, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था the discomfort of evening, the discomfort of evening ये जो पुस्तक है इसको किसने लिखा है? दोस्तों सही आंसर होगा मेरिक लुकास रिजनेवे। ओके, याद रखिए नाम को, मेरिक लुकास रिजनेवे। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, इनमें से कौन सा पाचक एंजाइम नहीं है? सही आंसर होगा दोस्तों इंसुलिन। ओके, इंसुलिन एक एंजाइम नहीं है, ये एक हार्मोन है, याद रखिएगा ये एक हार्मोन है। ओके, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, डाफल पहाड़ियां ये किस राज्य में स्थित है? सवाल पूछा गया था, सही आंसर इसका होगा दोस्तों असम। असम राज्य में स्थित है डफल पहाड़ियां। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, आईसीसी क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन कौन हैं? आईसीसी यानी international cricket council, cricket board के चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले, याद रखिए। नेक्स्ट दोस्तों, महात्मा गांधी की प्रथम आंदोलन कौन सा था? सही आंसर इसका होगा चंपारण सत्याग्रह। ओके, ये सवाल पूछा गया था। ये आखिरी दो सवाल हैं, कौन सा मेटल सबसे नमनीय है? ओके, सबसे सॉफ्ट मेटल कौन सा है दोस्तों? इसका सही आंसर होगा आपके ऑप्शन में सोना था। ओके, और इसके साथ साथ सोडियम भी एक सॉफ्ट मेटल है, याद रखिएगा, सोडियम हो गया, उसके बाद मर्क्यूरी यानी पारा, उसके बाद सीजियम, याद रखिए, ये सारे के सारे नमनीय मेटल हैं। ओके, धातु हैं। दोस्तों आखिरी सवाल है, कैलोरी ये किसकी इकाई है? सही आंसर होगा ऊर्जा का इकाई है कैलोरी। ओके, तो दोस्तों बस इतने ही सवाल मुझे आज मिले हैं। अब क्या करना है आपको, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको gk kraze application मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे ये सारे क्वेश्चन टॉपिक वाइज आपको मिल जाएंगे। यानी दोस्तों जितने भी करंट अफेयर के टॉपिक हैं, जितने भी स्टैटिक जीके, जितने भी बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, सभी का topic wise question answer, mock test और ऑनलाइनर क्वेश्चन सब कुछ मिल जाएगा। पीडीएफ भी मिल जाएगा, तुरंत जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। gk kraze application video का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।